बार मैगनेट as an equivalent solenoid यह पूरी शीट को पढ़ने की जुरूरत नहीं है आपको तो लिख लेना जो भी आँ लिखना चाहते हो मुझे नहीं पढ़ना don't read या जो भी लिखना लिख लो इसमें दो बाते बताई गई है पहली बात कि अगर एक solenoid है अगर एक solenoid है आप imagine कर सकते हैं कि एक solenoid का एक ring magnetic field regenerate करता है तो एक bar magnet की तरह काम करेगा अगला ring bar magnet बहुत सारी bar magnet मिला के एक बड़ा bar magnet बस तो एक solenoid को treat किया जा सकता है एक बड़ा bar magnet उल्टा भी true है एक बड़े bar magnet को treat किया जा सकता है लाइक को break करकर के solenoid में convert कर सकता है मन में imagine करना है bar magnet solenoid बनते नहीं है reality में imagine करना है बस यह एक topic है दूसरा topic है gauss law gauss law in magnetism electrostats का gauss law हमने किया था e.ds किया है q by epsilon not magnetics का gauss law है b.ds is always equal to zero किसी भी close body का b.ds 0 होता है यह कहके यह chapter close है हम इसके उपर कुछ नहीं करने वाले gauss theorem in magnetism के उपर कुछ नहीं आएगा बस यह law पता होना चाहिए sufficient है बस ऐसा नहीं है कि होता नहीं है होता है पर हम नहीं कर रहे हमारी course में नहीं है